हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का Phd's classes में। गाइस बहुत अच्छी वैकेंसी बीटेक अगर आपने करी हुई है इलेक्ट्रिकल से, मैकेनिकल से या सिविल से, तो आप इस पद के लिए उम्मीदवार हैं। और moil limited जो महाराष्ट्र और नागपुर में निकली हुई वैकेंसी है, काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। बट इससे पहले अगर हमारे चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सबसे पहले सबसे तेज़ सबसे फास्ट जो नोटिफिकेशन आपको मिलेगा वो सबसे पहले हमारी ही इस चैनल पर मिलेगा। चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए हम इस वैकेंसी की बात कर लेते हैं, क्या क्या क्राइटेरिया है इसमें। तो ये जो वैकेंसी है रिक्रूटमेंट प्रोसेस की बात कर लेते हैं हम आगे। इसमें आपको जो दिया गया है, सबसे पहले हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट। इंपॉर्टेंट डेट क्या क्या है, तो जो ऑनलाइन एप्लीकेशन शुरू होंगे वो होंगे पच्चीस आठ दो हज़ार इक्कीस, मतलब आपके इस अगस्त में शुरू हो जाएंगे। और जो लास्ट डेट है आपकी वो है पंद्रह september two thousand twenty one. चलिए हम आगे हम बात करते हैं इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। आगे अगर आपने बीटेक करी हुई है किस मैकेनिकल से, तो आप इस पर अप्लाई करने के दावेदार हैं बिल्कुल। और अगर आपने इलेक्ट्रिकल से भी की हुई है तो वो भी आप इस पर अप्लाई कर सकते हैं, इलेक्ट्रिकल से भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। आगे हम देखते हैं manager सर्वे के लिए आपने अगर डिप्लोमा किया हुआ है मीनिंग से, तो आपको जो है इस आप अप्लाई कर सकते हो। तथा इसमें चार, चार ईयर का, फोर साल का आपको क्या चाहिए, एक्सपीरियंस होना अनिवार्य है। चलिए हम आगे बात कर लेते हैं। इसमें गाइज आपको जो है मिनिमम क्वालिफिकेशन मार्क्स आपको जो है जनरल, जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए आपको सिक्सटी परसेंट लाने अनिवार्य हैं तथा जो एससी एसटी के लिए आपको पचपन परसेंट लाना अनिवार्य है। चलिए हम आगे इस चीज़ की बात करेंगे कि आखिर इसके सिलेबस में क्या आने वाला है, या आगे चलिए हम आगे बात करते हैं। आगे अगर मैं टोटल वैकेंसी की बात करूं तो टोटल वैकेंसी आपको दिखेगी मैकेनिकल में, मैकेनिकल में टोटल वैकेंसी चार है, जिसमें जनरल की आपकी दो है और आपकी ईडब्ल्यूएस में एक भी नहीं है और एससी में आपकी एक वैकेंसी। अगर इलेक्ट्रिकल की बात करूँ तो इलेक्ट्रिकल में भी चार है और ईडब्ल्यूएस में एक, इलेक्ट्रिकल में एक वैकेंसी है, ठीक है। अगर और सर्वे ऑफिसर की हम बात करें तो इसमें तीन वैकेंसी हैं टोटल और दो जनरल की हैं, बाकी और, और ईडब्ल्यूएस एससी की वैकेंसी नहीं है। गाइस इसमें ऐसी कम वैकेंसी निकलती हैं, बट जहां पर कम वैकेंसी निकलती हैं वहां पर आपके सिलेक्शन लेने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो इसलिए गाइस ऐसी वैकेंसियों को आपको फिल करना अच्छा होता है। सिलेक्शन प्रोसीजर की अगर मैं बात करूँ, सिलेक्शन प्रोसीजर आपका क्या, कैसा होएगा, तो सिलेक्शन प्रोसीजर आपका जो है, जो आपकी ये टेस्ट की सिटीज़ दी गई हैं, टेस्ट की सिटीज़ की अगर मैं बात करूँ तो आपको ये दी गई है कि टेस्ट सिटीज़ कहाँ पे होंगे, आपके बेंगलुरु में होंगे, कोलकाता, दिल्ली, आपके हैदराबाद, भोपाल, नागपुर, इनमें आपके टेस्ट होंगे। और आपका जो टेस्ट का पैटर्न क्या रहेगा भाई, ऑनलाइन है या ऑफलाइन है, तो मैं आपको बता देता हूँ कि ये आपका ऑनलाइन टेस्ट होएगा, आपका कंप्यूटर सीबीटी होएगा, कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन टेस्ट, ठीक है। इसमें आपके क्या होंगे, आपके जो है 19 मिनट्स का आपका पेपर होएगा, जिसमें आपको जो है पिचासी क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे, जिसमें आपको ये जो है जनरल नॉलेज और रीजनिंग के आपके 20 मार्क्स के क्वेश्चन रहेंगे और जनरल इंग्लिश के 10 मार्क्स के, और बाकी जो आपके सब्जेक्ट नॉलेज के हैं उसके 25 क्वेश्चन रहेंगे आपको, ठीक है गाइस। चलिए हम आगे हम बात करते हैं क्वालिफाइंग मार्क्स। इसमें जनरल, जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए fifty, fifty percent, fifty percent लाना और एससी और ओबीसी, एससी और OBC non creamy layer forty percent आपको मार्क्स लाना है। चलिए आगे, आगे पर्सनल इंटरव्यू भी होएगा। अगर आप इसको क्वालिफाई कर जाते हैं तो मार्क्स में फिर आपका इंटरव्यू, पर्सनल इंटरव्यू हो जाएगा और ये अपने हिसाब से आपको जगह बता देंगे कि आपको कहाँ पर आना है। आगे एप्लीकेशन फ़ीस की बात करूँ, क्योंकि जनरली हम बीटेक के रिलेटेड जितने फॉर्म आते हैं उनमें 500 फ़ीस होती है, बट गाइज इसमें जो है आपको फ़ीस जो है आपको जो दी गई है वो मात्र आपके जो है हंड्रेड रुपीज़ दी गई है। किसके लिए? वो भी आपको जनरल और ओबीसी के लिए दी गई है। अगर आप एससी, एसटी या ईडब्ल्यूएस कास्ट से हैं तो आपका कोई भी पैसा नहीं लगेगा, आप फ्री में इस फॉर्म को भरिए, ठीक है। और अगर मैं अपर age limit की बात करें, अपर age limit की, तो इसमें आपको thirty years for the graduate train के लिए आपको जो है थर्टी ईयर्स होना चाहिए। बाकी आपको जो है थ्री ईयर्स ओबीसी के लिए छूट दी गई है, पाँच साल एससी के लिए दी गई है, ठीक है गाइस। चलिए आगे हम बात करते हैं, आगे क्या, आगे देखते हैं कि हमारा रिजर्वेशन डिटेल वही एस सी एस टी को और ई डब्ल्यू एस को दिया जाएगा। और आगे, आगे जो है आपका कन कंपेंसेशन जो आपको पे दिया जाएगा, कंपेंसेशन जो आपको पे दिया जाएगा वो दिया जाएगा आपको, आपको जो है graduate tranee में के लिए आपको जो पचास हज़ार से एक, एक लाख साठ हज़ार दिया जाएगा, ठीक है। और आपका बेसिक पे इसमें पचास हज़ार पर मंथ के अकॉर्डिंग आपको दिया जाएगा, ठीक है गाइज। और भी, और भी हैं, आप इसमें नोटिफिकेशन रीड कर लेना बाकी, ठीक है। बाकी आगे जो है, है पोस्टिंग, पोस्टिंग आपको कहाँ दी जाएगी, आपको पोस्टिंग दी जाएगी, पोस्टिंग दी जाएगी महाराष्ट्र में, मध्य प्रदेश में, हेड ऑफिस में दी जाएगी आपको महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में, ठीक है। और, उम, आगे, आगे हम बात कर लेते हैं कैसे अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन आपको रजिस्ट्रेशन करना है और पेमेंट फ़ीस कर देनी है, आपको फ़ीस सबमिट कर देनी है। उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट स्कैन करके आपको अपलोड कर देने हैं गाइस। और आगे क्या है आपका, वही ये सारा नीचे प्रोसीजर दिखाया गया कि एप्लीकेशन पर कैसे रजिस्ट्रेशन करेंगे हम और उसके बाद पेमेंट फ़ीस कैसे फिल करेंगे, सब गाइस धीरे धीरे ऐसी आपको सारे ऑप्शन आपको दिख जाएंगे वहाँ पे, ठीक है। उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं, जो जो डॉक्यूमेंट्स हैं आपको, जैसे फ़ोटोग्राफ, रिसेंट आपका फ़ोटोग्राफ हो गया, और आपको जो है आपकी जो मार्कशीट है वो वगैरह भी आपके क्या होंगे, अपलोड होंगे। थंबनेल, थंबनेल सिग्नेचर आपके जो हैं वो भी अपलोड होंगे, और स्कैनिंग डॉक्यूमेंट्स आपके जितने भी हैं वो सब आपके इसमें हो गए। लेफ्ट थंब इम्प्रेसर इतने इतने के बी में आपको करने हैं सब। और बाकी, बाकी आपको उसके बाद आपको वेबसाइट पे ही आपको कॉल लेटर प्रोवाइड करवा देंगे, वहाँ से आप अपना कॉल लेटर डाउनलोड कर लेना। गाइस कॉल लेटर भी आता है तो इसके न, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, मैं आपको इसके जब जैसे कॉल लेटर आएंगे मैं आपको एक बार बता दूंगा, ठीक है गाइस। और आगे हम बात करेंगे इसमें। बाकी गाइस इसमें यही था, बाकी सब चीज़ आपको मैंने बताई दी है। अगर इससे रिलेटेड अगर आपके पास अगर कोई क्वेरी है या आपको कोई किसी चीज़ के बारे में इसमें से पूछना है रिलेटेड, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं, मैं आपका ज़रूर आपका रिप्लाई करके आपको आंसर दूंगा, ठीक है। Thank you guys, have a nice day. Like और सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you.
कितनी बार सब्सक्राइब हुआ?